Hi dear student, welcome to Maths Educator Ashish Sir. हम क्लास टेंथ के मैथ्स के चैप्टर नंबर सेकंड पॉलिनोमियल का यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए जा रहे हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन है, find the zeros of zeros of the quadratic polynomial and verify the relationship between zeros and coefficient. Okay, तो यहाँ पे क्वेश्चन है हमारे पास p of x is equal to x square minus seven x plus ten. तो इसको स्टैंडर्ड पॉलिनोमियल के साथ कंपेयर करेंगे। P of x is equal to क्या होता है, a x square minus sorry plus b x plus c. यहाँ पे एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है इसको ए कहेंगे, तो ए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, कुछ नहीं दिख रहा है ना, इसलिए क्या है वन है। क्या है वन। बी का कोफिशिएंट, ओके, एक्स का कोफिशिएंट बी, तो यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या है माइनस सेवन, तो बी की वैल्यू माइनस सेवन और सी की वैल्यू क्या है, दोनों में constant ten. A into c करेंगे तो वन इंटू टेन यानी कि टेन, तो टेन के ऐसे फैक्टर जिसका सम क्या आना चाहिए सेवन, तो फाइव टू जा, तो हम यहाँ पे डिवाइड कर देते कि, कि पी ऑफ एक्स या तो ऐसा x square minus seven x plus ten is equal to zero लेकर एक्स स्क्वायर सेवन की जगह पे minus two x minus five x plus ten is equal to zero. First two term में से एक्स कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा, ओके टू फाइव जा टेन होता है ना, और टू प्लस फाइव यानी कि seven x minus two x minus five x क्या हो जाएगा, माइनस सेवन एक्स ही रहेगा। तो फर्स्ट टू टर्म में से एक्स कॉमन निकालेंगे तो हमारे पास एक्स माइनस टू बचेगा। यहाँ पे से माइनस फाइव कॉमन निकालते हैं, ठीक है, यहाँ पे तो फाइव है, यहाँ पे क्या कॉमन है, तो फाइव टू जा होता है ना टेन, तो फाइव कॉमन निकाला तो एक्स माइनस फाइव कॉमन निकाला तो एक्स यहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ पे प्लस की साइन थी, हमने ज़बरदस्ती माइनस बाहर निकाला तो माइनस हो जाएगा अंदर, is equal to zero. X minus two, x minus two common आप निकाल सकते हैं, ठीक है, एक्स माइनस टू कॉमन निकालोगे तो x minus five is equal to zero, तो x minus two is equal to zero और x minus five is equal to zero. Okay, x is equal to minus two सामने की साइड जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, यहाँ पे एक्स माइनस फाइव सामने की साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस फाइव हो जाएगा। तो आपके दो जीरो से यहाँ पे मिल गए। ओके, अब यहाँ पे sum of the zeros product of the zeros, okay, तो सम ऑफ जीरोस क्या होता है alpha plus beta. Okay, alpha की वैल्यू क्या है टू, बीटा की वैल्यू क्या है टू प्लस फाइव सेवन हो गया। और हमारे पास सम ऑफ द जीरोस क्या होता है माइनस बी अपॉन ए होता है ना, तो माइनस बी की वैल्यू क्या है माइनस सेवन अपॉन ए की वैल्यू वन, तो minus minus plus seven upon one यानी कि सेवन। तो so alpha plus beta is equal to क्या होता है माइनस बी अपॉन ए हो रहा है। Product of the zeros, Alpha into beta two into five, two five जा टेन, और क्या होता है product of the zero C upon A होता है। तो सी की वैल्यू क्या है, टेन है, ए की वैल्यू क्या है, वन, तो वन टेन अपॉन वन यानी कि ten. So alpha into beta is equal to क्या हो रहा है, सी अपॉन ए हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे वापस हम इसका सोल्यूशन देख लेते हैं कि जो first of all x square minus seven x plus ten था, उसमें हमने ए इंटू सी किया तो ए इंटू सी यानी कि टेन, टेन के ऐसे फैक्टर जिसका सम क्या आना चाहिए सेवन, तो फाइव टू जा टेन होता है और फाइव प्लस टू करोगे सेवन होगा। तो in place of minus seven x we write as a minus two x minus five x, तो x square minus two x minus five x plus ten. तो यहाँ पे फर्स्ट टू टर्म में से एक्स कॉमन निकालेंगे, क्या कॉमन निकालेंगे, एक्स। तो यहाँ पे से एक्स कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर में से एक एक्स बचेगा, यहाँ पे टू एक्स है उसमें से एक्स बाहर चला गया तो माइनस टू बचा। तो यहाँ पे माइनस फाइव कॉमन निकाल रहा है तो यहाँ पे से फाइव माइनस फाइव आ गया तो यहाँ पे एक्स बचेगा। अब टेन है और वो भी प्लस, तो माइनस हमने कॉमन निकाल तो यहाँ पे इनिशियल साइन माइनस कर देंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है। और टेन यानी कि क्या होता है, फाइव टू जा होता है, तो उसमें से फाइव बाहर हमने कॉमन निकालना है तो बचेगा क्या, माइनस टू। ठीक, तो x minus two x minus two दोनों के अंदर दिख रहा है, दोनों टर्म में एक्स माइनस टू कॉमन निकाल लेंगे तो पहले यहाँ का टर्म एक्स और माइनस फाइव तो बचा। अब यहाँ पे x minus two is equal to zero ले लेंगे, यहाँ पे x minus five is equal to zero ले लेंगे, तो यहाँ पे माइनस टू सामने की साइड आएगा प्लस टू होगा, माइनस फाइव सामने की साइड आएगा प्लस फाइव होगा। ये आपको जीरोस मिल गए। देन आफ्टर आपको sum of the zeros and product of the zeros verify करना है। तो sum of the zero alpha plus beta, एक क्या है टू है एक फाइव है, तो टू प्लस फाइव कितना हो जाएगा सेवन। तो और माइ अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है, ठीक है? तो माइनस बी की वैल्यू क्या है माइनस सेवन है अपॉन ए की वैल्यू वन, तो minus minus plus seven, seven upon one यानी कि सेवन हो जाएगा। So alpha plus beta is equal to minus B upon A हुआ। Product of the zeros alpha into beta यानी कि two into five, two five कितना होगा टेन होगा, और वो कितना होता है सी अपॉन ए जितना होता है, तो सी की वैल्यू टेन अपॉन वन यानी कि टेन हो जाएगा। So alpha into beta is equal to क्या हो जाएगा सी हो जाएगा। Thank you student watching for videos. I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ शेयर कीजिए और अपना इंपॉर्टेंट रिव्यू है वो हमें कमेंट में बताना। Thank you student watching for videos.